हाय फ्रेंड्स, मैं आपकी पूजा Pooja ki rasoi Ghar में आपका स्वागत है। मैं आपके लिए नए नए टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ जो आपके बहुत ही काम आने वाला है। समय और पैसे दोनों बचाएगा। अगर आपको यह वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो अपने दोस्तों, अपने फैमिली में शेयर करें और Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। यह टिप्स रोज़ काम में आने वाली है। रोज़ रोज़ की झंझट ख़त्म होने वाली है और काम होने वाला है आसान। आपको एकदम नए तरीका मैं बताने वाली हूँ। आप देख सकते हैं मैंने एक पॉलीथीन ली है। इस तरह का बैग सामान लेते हैं तो आता है, घर में इधर उधर पड़ा रहता है। आप इसे यूज़ में ला सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने अदरक लिया है। अदरक सभी के घर में आता है और यह बाहर रखो तो सूखने लगता है या फ्रिज में रखो इस खाली तो चिपचिपाने लगता है। जब आप इस तरह से इसको बंद करके फ्रिज में रखेंगे तो यह आपका ख़राब नहीं होगा। आप जितने दिन चाहें उतने दिन तक रख सकते हैं। इसी तरह फ्रेश रहेगा, ना सूखेगा ना चिपचिपाएगा। एक बार आप ज़रूर आजमाएं। चलिए अगली टिप्स देखते हैं क्या है। हरी धनिया और लहसुन के पत्ते वाले सामान सभी के घर में आते हैं। आप देख सकते हैं मैंने हरी धनिया लिया है और पत्ता वाला लहसुन लिया है। या इस तरह से खुले में रख दो तो यह सूखने लगता है, नहीं तो यह सड़ने लगता है। मैं आपको तरीका बताऊंगी, या ना सूखेगा ना सड़ेगा। आप देख सकते हैं पहले इसे बीन के साफ कर लीजिए, जो ख़राब पत्ता है उसे निकाल लेना है। और इसे मैं आपको दिखाती हूँ कैसे रखना है। देखिए इस तरह का आप बैग ले लीजिए, आप पॉलीथीन भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास हो। इसे खोल के इसमें रख देंगे। जो ख़राब पत्ते हैं निकाल दीजिएगा, एकदम इसे सुखा लीजिएगा पंखे में थोड़ी देर के लिए। थोड़ी देर के लिए पंखे में सुखा के आप इस तरह से रखेंगे इसमें पॉलीथीन में तो यह कभी नहीं ख़राब होगा। आप इसे रख के देखिए मैंने इस तरह से रख दिया और इस तरह से बंद कर देना है और इसे मोड़ देना है। इस तरह से मोड़ के आप फ्रिज में रखेंगे या ज़्यादा दिन तक चलेगा, ना सड़ेगा ना गलेगा। आप जब चाहेंगे तब आप उसका यूज कर सकते हैं, एकदम फ्रेश बना रहेगा। आप देख सकते हैं मैंने फ्रिज में रख दिया। आप सब्जी वाले में भी रख सकते हैं, इस तरह से भी रख सकते हैं। अगली ट्रिक देखते हैं। यह पेन है, बच्चे पेन इस्तेमाल करते हैं, इधर उधर फेंक देते हैं। जब ख़त्म हो जाती है इसमें की इंक तो फेंक देते हैं। मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगी कि आपके ढक्कन इस्तेमाल हो जाएंगे और घर के काम आ जाएंगे। आप इसका बहुत ही यूज़ कर सकते हैं। आप आगे वीडियो में देख सकते हैं। देखिए मैंने सारे ढक्कन ले लिए हैं। आपको जितने ढक्कन की ज़रूरत हो आप उतने ले सकते हैं। इस तरह का टेप आता है आगे पीछे वाला, आप देख सकते हैं। इस तरह से चिपका देना है। मैंने थोड़ा सा काट लिया है और काट के मैंने इस तरह से एक तरफ का चिपका दिया है। और फिर आप पेन का ढक्कन लें, देखिए इस तरह से हल्का सा आप दबाएंगे तो यह चिपक जाता है, फिर निकलता नहीं है।
आप इस तरह से चाबी टांग सकते हैं। कोई भी चाबी हो, घर की चाबी हो या बच्चों की साइकिल की। बच्चों की साइकिल की चाबी हमेशा इधर उधर गुम हो जाती है। आप इस तरह से रखेंगे तो चाबी नहीं गुम होगी। मैं आपको एक तरीका और बता रही हूँ। मैंने मार्केट से ला के चिपकाया हुआ, एक तरफ मैंने पेन से बना के चिपकाया हुआ, आप देख सकते हैं। अब चलिए अगली ट्रिक देख लेते हैं। अक्सर लाइटर ख़राब हो जाते हैं, सभी के घर का यही हाल है। जब हम नया लाइटर लाते हैं कुछ दिन चलते हैं फिर ख़राब हो जाते हैं। हम बार बार लाइटर लाते रहते हैं, ये ख़राब होते रहते हैं। मैं आपको एक तरीका बताऊंगी कि आपके लाइटर कभी ख़राब नहीं होगा। जब ख़राब हो तो आप कैसे इसे सही कर सकते हैं। देखिए मैं जला रही हूँ, जल नहीं रहा है क्योंकि लाइटर ख़राब हो चुका है। मैंने माचिस से गैस जला ली है। अब इसे देखिए इस तरह से हल्का हल्का गर्म कर लेना है। इस तरह से आप करेंगे, जो इसकी नमी है अंदर की वह ख़त्म हो जाएगी। आप इसे फिर से यूज़ कर सकते हैं। देखिए चिंगारी निकलने लगी है, इसमें नहीं दिख रहा है आपको। मैं जला के इसको दिखाती हूँ कैसे यह जलेगा।
देखिए काम करने।
देखा आपने, लाइटर सही हो गया। आप इसी तरह करेंगे तो सही हो जाएगा। अब देख लेते हैं अगली ट्रिक। बनाना सबके घर में आता है, यानी केला सभी के घर में आता है। हम ला के मार्केट से रखते हैं तो इस तरफ का गलने लगता है, क्योंकि एक तरफ ही रखते हैं। फ्रिज में रखेंगे या बाहर, या गलने ही लगता है, जल्दी ख़राब होने लगता है। मैं आपको एक तरीका बताती हूँ, यह बहुत ही आसान तरीका, एकदम फ्री का तरीका है। आप इस तरह से पॉलीथीन लें जिसमें केला आता है, आप उसकी भी पॉलीथीन ले सकते हैं। और इस तरह से मोड़ के देखिए इसके बीचों बीच से आप निकाल दीजिए। देखिए जैसे मैं बता रही हूँ, इस तरह से निकाल के इसे बांध देना है। इस तरह से बांधने पे ना रस्सी की ज़रूरत, ना आपको कुछ खोजना है। इसे बांध के आप आसानी से टांग देंगे तो केले आपके ख़राब नहीं होंगे, क्योंकि उनमें हवा लगती रहती है चारों तरफ से और केले बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे, फ्रेश के फ्रेश बने रहेंगे। जल्दी अक्सर केले ख़राब हो जाते हैं या केला नहीं ख़राब होगा। देखिए इस तरह से कहीं भी आप टांग सकते हैं। आपको इनमें से कौन सी ट्रिक अच्छी लगी आप ज़रूर कमेंट में बताएं। यह टिप्स आपके बहुत काम आने वाली है। अक्सर हम केला खाते हैं और छिलका फेंक देते हैं, छिलका फेंकिए नहीं, यह बहुत काम आने वाला है। इस पे मैंने एक वीडियो भी बना रखा है, केले के छिलके से कैसे सफाई करें, आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। चलिए मैं आपको बताती हूँ। केले के छिलकों को इस तरह से काट लेना है। आप देख सकते हैं कैंची से मैं काट रही हूँ। इस तरह से छोटा-छोटा भाग इसमें कर लेना है। यह बहुत ही काम आने वाला है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। आप एक गिलास पानी डाल सकते हैं। देखिए मैंने पानी डाल दिया है। अब इसे छोड़ देंगे रात भर के लिए।
इसे मैंने रात भर पानी में छोड़ दिया था। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो चुका है। अब मैं बताऊंगी आगे क्या करना है। देखिए, एक गिलास पानी इसमें और मिला देना है। इसमें ज़्यादा पानी मिलाइएगा क्योंकि इसे पेड़ पौधे में डालना है। यह बहुत ही अच्छा काम करता है। इससे फूल ज़्यादा आते हैं पेड़ में। आप जो भी पेड़ पौधे गमले में लगाएं, आप इस तरह से एक एक गिलास उसमें डाल सकते हैं। बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है, बहुत ही यूज़फुल है। एक बार आप ज़रूर आजमाएं। मैं अक्सर इसी तरह मैं पेड़ पौधे में डालती हूँ। चलिए देख लेते हैं। देखिए, इस तरह से थोड़ा सा पानी मिला के इसमें डाल देना है। जो भी आपके पौधे हों फूल वाले, उसी में ही डालिएगा। बहुत ही जल्दी फूल आने लगते हैं। आप देख सकते हैं मैंने साबुन लिया है, इसे मैं इस तरह से घिस रही हूँ। आप बर्तन मांजने वाला भी साबुन ले सकते हैं, कपड़ा धोने वाला भी, जो आपके पास हो इस तरह से आप घिस देंगे। यह बहुत ही काम की चीज़ है। मैं इससे आपको बताऊंगी क्या बनाना है। देखिए, खाने वाला सोडा मैं एक चम्मच डाल रही हूँ, आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से बना सकते हैं। एक चम्मच वाइट विनेगर यानी सफ़ेद सिरका जो चाउमीन में पड़ता है, साबुन डाला मैंने, फिर सोडा खाने वाला और फिर सफ़ेद सिरका। सफ़ेद सिरका ना हो तो आप नींबू भी डाल सकते हैं आधा काट के। कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। यह बहुत ही सफाई के काम आता है। आप इससे अनेक प्रकार के बर्तन धो सकते हैं, कांच के, स्टील के, किसी भी तरह के इससे बर्तन धो सकते हैं। और इस लिक्विड से आप टाइल्स भी साफ़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा लिक्विड है, एक बार बना लेंगे तो बहुत काम आने वाला है। मैं इसे धो के आपको दिखाती हूँ।
देखिए, मैं इसे धो के ले आई हूँ। आप देख सकते हैं एकदम नए जैसे चमकने लगा है। कोई भी बर्तन हो इसी तरह चमकेगा। चलिए अगली टिप्स देखते हैं क्या है। आटे की रोटी सभी के घर में बनती है और आटा गिर जाता है, सूखा आटा इधर उधर फैल जाता है। इसके लिए देखिए मैंने हॉर्लिक्स का डिब्बा लिया है, इसे धो लिया है, सुखा लिया है। अब इसमें ढक्कन में छेद करेंगे। आप देख सकते हैं मैंने गैस जला के गर्म करके इसमें छेद कर रही हूँ। इस तरह से आप कोई डब्बा भी ले सकते हैं, किसी भी चीज़ का ले सकते हैं और इसमें छेद कर लेना है। इस तरह से छेद कर लेंगे तो इसमें आसानी होती है। डिब्बा आपका तैयार हो चुका है। अब इसमें सूखा आटा भरेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे भरना है। देखिए इसमें मैंने भर दिया है सूखा आटा बर्तन के लिए और ढक्कन इस तरह से बंद कर दिया है। अब इधर उधर आटा नहीं गिरेगा रोटी बनाते समय। इस छेद से सिर्फ इधर ही गिरेगा जिधर आपको चाहिए। थोड़ा सा लगाइए और फिर रोटी बेलिए। बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही काम आसान होने वाला है। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें, Like करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। और कमेंट करके बताएं इनमें से आपको कौन सी tips and tricks पसंद आई है। बाय।